सो Hello students, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल brown study में। आज का वीडियो होने वाला है आधुनिक भारत के इतिहास से रिलेटेड। आज मैं आपको टॉप 40 क्वेश्चंस कराने वाला हूं इस टॉपिक से रिलेटेड, जो कि आपको आपके हर एक एग्जाम में कोई ना कोई नंबर दिला करके जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में। फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, बोला गया है यहाँ पर गांधी जी के गिरफ्तार होने के समय किसने नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Abbas Tyabji. इसको आप लोग ध्यान रखिएगा कि अब्बास तैयब जी जो थे उन्होंने नमक सत्याग्रह का उस समय नेतृत्व किया था जब गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सेकंड नंबर, जिसमें बोला गया है वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया, या आप बोल सकते हैं कि वेदों की ओर लौटो किसका कथन है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Dayanand Saraswati. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है थर्ड नंबर, जिसमें बोला गया बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Lord Cornwallis. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है फोर्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर भारत में गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number A, Bal Gangadhar Tilak. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है फिफ्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर गांधी जी को सर्वप्रथम किस वर्ष सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार किया गया था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1908। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है सिक्स नंबर, जिसमें बोला गया है सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय कौन थे। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्येंद्र नाथ टैगोर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सेवेंथ नंबर, बोला गया यहाँ पर भारत में पहली बार ट्रेन का संचालन किस वर्ष हुआ था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है ऑप्शन नंबर ए 1853। और ये जो ट्रेन थी ये आपकी चली थी मुंबई से ठाणे के बीच में, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है एट्थ नंबर, जिसमें बोला गया है भारत में टेलीग्राफ सेवा का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1854। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है नाइन्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर निम्नलिखित में से किसके द्वारा सती प्रथा प्रतिबंधित की गई थी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Lord William Bentinck. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है टेंथ नंबर, जिसमें बोला गया निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है option number A, Sarojini Naidu. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है इलेवेंथ नंबर, जिसमें बोला गया है स्वामी दयानंद सरस्वती का वास्तविक नाम क्या था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मूल शंकर। क्या हो जाएगा? Mool Shankar is the right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेल्व नंबर, बोला गया है यहाँ पर भारत की किस रियासत में सर्वप्रथम हड़प की नीति का पालन हुआ था? तो आप सभी को पता होगा कि वो जो रियासत थी उसका नाम था सतारा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा Satara. Option number B is the right answer. Most important question है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है थर्टीन नंबर, जिसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत में विद्यालयों की स्थापना की गई थी? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो लॉर्ड कैनिंग थे उनके शासनकाल में भारत में विद्यालयों की स्थापना हुई थी, इसीलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A Lord Canning. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है फोर्टीन नंबर, इसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किस वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1930। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है यहाँ पर 15 नंबर, जिसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल के काल में पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number C Lord Dalhousie. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है यहाँ पर 16 नंबर, जिसमें बोला गया है किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पिता कहा जाता है? तो यहाँ पर आप सभी को पता होगा कि ए ओ ह्यूम जो हैं इन्हीं को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पिता कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 17 नंबर, जिसमें बोला गया है बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, इसी वजह से यहाँ पर मैंने pdf में इसको रखा है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C Mahatma Gandhi. यहाँ पर आपको एक पॉइंट मैं बता देता हूँ, आपको ध्यान रखना है कि जब बारदोली सत्याग्रह चल रहा था तब वहाँ पर वल्लभ भाई पटेल जी जो थे इनको सरदार की उपाधि तो महात्मा गांधी ने प्रदान की थी, लेकिन जो सरदार की उपाधि देने का श्रेय है वो बोला जाए तो वो वहाँ की महिलाओं को जाता है, क्योंकि वल्लभ भाई पटेल को सबसे पहले सरदार जो बोला था वो वहाँ की महिलाओं ने बोला था। इसलिए अगर आपको ऐसा कुछ एग्जाम में आपके देखने को मिलता है कि वहाँ पर महात्मा गांधी की जगह पर आपको महिलाएँ दिख रही हैं तो आपको उस पर टिक करना है, लेकिन अगर आपको महात्मा गांधी दिख रहे हैं तो वहाँ पर आपको महात्मा गांधी पर टिक करना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 18 नंबर, जिसमें बोला गया है किसने वर्ष 1916 में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लोकमान्य तिलक। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 19 नंबर, जिसमें बोला गया निम्नलिखित में से किसको भारत में अंग्रेजी शिक्षा को प्रारंभ करने का श्रेय जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा Option number B Lord Macaulay. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी नंबर, जिसमें बोला गया है कैबिनेट मिशन किस वर्ष भारत आया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1946। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर, जिसमें बोला गया है मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है ऑप्शन नंबर ए 1906। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है ट्वेंटी टू नंबर, बोला गया है यहाँ पर भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C Lord Canning. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिलेगा ट्वेंटी थर्ड नंबर, यहाँ पर बोला गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर पहली महिला अध्यक्ष आपसे पूछा जाता है तो आपको टिक करना है एनी बेसेंट में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी फोर नंबर, किसने महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी थी? तो आपको दो क्वेश्चन तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट याद रखने हैं कि महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी और सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी। तो ये क्वेश्चन तो मैं पहले बता चुका हूँ, अब आपको इसका भी आंसर पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D Rabindranath Tagore. आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपका क्वेश्चन था कि महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव नंबर, जिसमें बोला गया इंडिया विंस फ्रीडम किसकी आत्मकथा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number C Abul Kalam Azad. Most important question exam purpose से। आपको यहाँ से मैं एक इसका फैक्ट भी बता देता हूँ कि जो ये पुस्तक है इंडिया विंस फ्रीडम, ये तो लिखी थी अबुल कलाम आज़ाद ने, और आपको पता होना चाहिए कि जो अबुल कलाम आज़ाद थे वो अपने स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। तो इस चीज़ को बिल्कुल अच्छे से आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन अभी हाल ही में एसएससी जीडी के एग्जाम्स में पूछा गया है, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है यहाँ ट्वेंटी सिक्स नंबर, जिसमें बोला गया है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सिपाहियों द्वारा। Option C is the right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, बोला गया है यहाँ पर स्वतंत्रता के पश्चात किस राज्य में पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी केरल। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी एट नंबर, निम्नलिखित में से किसको भारत का वयोवृद्ध पिता या फिर आप बोल सकते हैं वयोवृद्ध कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है ऑप्शन नंबर सी दादा भाई नौरोजी। आपको ध्यान रखना है कि वयोवृद्ध किसे कहा जाता है, दादा भाई नौरोजी को, या फिर आपके हो सकता है एग्जाम में ऐसा देखने को मिल जाए कि किसको भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। तो अगर आपको ऐसा कुछ दिखता है कि ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है तो भी आपका यहीं पर राइट आंसर होगा दादा भाई नौरोजी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 29 नंबर, बोला गया है यहाँ पर आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B Swami Dayanand Saraswati. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है 30 नंबर, बोला गया है यहाँ पर कोलकाता, मुंबई और मद्रास में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अठारह में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है थर्टी फर्स्ट नंबर, जिसमें बोला गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A Badruddin Tyabji. यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला मुस्लिम अध्यक्ष था वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 32 नंबर, बोला गया है यहाँ पर अखिल भारतीय महिला सम्मेलन कब स्थापित हुआ था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1927 ईस्वी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है थर्टी थर्ड नंबर, जिसमें बोला गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पर आपको तो ये पता ही होगा कि जो पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे वो थे जॉर्ज यूले। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि कहीं कहीं पर कुछ बुक्स में जॉर्ज यूल लिखा होता है और कहीं कहीं पर जॉर्ज यूले लिखा होता है। तो आपको अगर कुछ भी ऐसा दिखाई देता है आपके एग्जाम में तो आपको उसी पर टिक कर देना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 34 नंबर, जिसमें बोला गया है नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रामकृष्ण। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है 35 नंबर, बोला गया यहाँ पर काकोरी डकैती षड्यंत्र का नायक कौन था? तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि इसका नायक जो थे वो थे आपके राम प्रसाद बिस्मिल। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है 36 नंबर, जिसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किसको सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number C Khan Abdul Ghaffar Khan. Most important question है एग्जाम पर्पज से, आपको ध्यान रखना है कि सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान को, और grand old man of India के नाम से किसे जाना जाता है? दादा भाई नौरोजी को। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 37 नंबर, जिसमें बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा पहला अखबार भारत में प्रकाशित हुआ था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा Option number C the Bengal Gazette. क्या हो जाएगा? द बंगाल गजट आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है थर्टी एट नंबर, जिसमें बोला गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बम्बई। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है थर्टी नाइन नंबर, बोला गया है यहाँ पर महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है आज का लास्ट क्वेश्चन, बोला गया है यहाँ पर भारतीय बिस्मार्क के नाम से किसे जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B Vallabh Bhai Patel. क्या हो जाएगा? वल्लभ भाई पटेल आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इन्हें भारतीय बिस्मार्क के नाम से क्यों जानते हैं आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इन्होंने भारत की जितनी भी देसी रियासतें थीं उन सभी का एकीकरण किया था और उन सभी को बिल्कुल अखंड भारत के रूप में सम्मिलित किया था। इस वजह से इन्हें भारतीय बिस्मार्क के नाम से जाना जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये पूरा वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। इसका pdf जो है वो मैं आपको telegram channel पर दे दूंगा, तो telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पर आपको pdf और साथ में कुछ स्टडी मटेरियल भी अलग से प्रोवाइड करा दिया जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, साथ में दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे कल एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।